नमस्कार दोस्तों, मैं हूं मनविंदर और मेरे चैनल पे आप सभी लोगों का बहुत स्वागत है। हरियाणा के पहलवान जंतर मंतर से उठ चुके हैं इस समय, या यूं कहिए कि उन्हें उठा दिया गया है। अब वहाँ कोई धरना प्रदर्शन पहलवानों का नहीं है, यानी कि खापों और किसान नेताओं के पास इस समय फुर्सत ही फुर्सत है। हर जगह वो अपनी नाक घुसा सकते हैं, हर जगह वो अपनी राजनीति कर सकते हैं। ये मैं जिक्र इसलिए कर रही हूँ क्योंकि पहलवानों को एक बार धरना उन्होंने दिया था, उसके बाद वो लौट गए थे, लेकिन फिर उन्हें उकसाया गया और फिर उन्हें जंतर मंतर पे बिठाया गया और देश के प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी को गाली दी गई। यहाँ तक कहा गया कि मोदी तेरी कब्र बनेगी, मोदी तेरी कब्र खुदेगी, ब्ला ब्ला। अब जब पहलवान नौकरी पे वापस लौट आए हैं, हालांकि वो ये भी कह रहे हैं कि हम हारे नहीं हैं, हमारी लड़ाई जारी है, लेकिन वो इस समय जंतर मंतर पे नहीं है, यानी कि वो अपनी नौकरी कर रहे हैं। और ये जो किसान हैं, ये जो टिकैत एंड कंपनी है, अब इनके पास कोई काम नहीं है। अब ये करें तो क्या करें? इनकी ये नाराज़गी भी है कि पहलवान अकेले ही जाकर के Amit Shah को मिलाए, इन्हें एक बार पूछा तक नहीं, ये भी इनके पेट में मरोड़ उठ रहे हैं। इससे ये लग रहा है कि ये कहीं ना कहीं अब नाराज़ भी हैं और अपने आप को खाली-खाली महसूस कर रहे हैं। तो लिहाजा इन्होंने हरियाणा के कुरुक्षेत्र में जम्मू दिल्ली नेशनल हाईवे जाम कर दिया है और इनकी मांग है सूरजमुखी की खरीद एमएसपी पे करने की। ये इनकी बड़ी पुरानी मांग है। अब किसान शाहबाद मारकंडा में जीटी रोड पे बैठे हुए हैं और सुबह से काफ़ी माहौल तनाव में था, लेकिन बीच-बीच में इनकी काफ़ी ज़बरदस्त झड़के झड़पें भी हो रही हैं पुलिस के साथ। मतलब पूरा जो माहौल है ना, एकदम तनावपूर्ण बना हुआ है। ये क्यों बना हुआ है? क्योंकि किसान नेता ये चाहते हैं कि पूरे देश का ध्यान जो है इन्हीं की तरफ लगा रहे। उधर राजस्थान के जाट और किसान नेता, इधर पंजाब और हरियाणा के, और कहिए कि पश्चिमी उत्तर प्रदेश के भी, ये सब लोग एक तरह से टिकैत एंड कंपनी के साथ कोलैब हो चुके हैं। और अभी हालांकि मौके पे किसान नेता जो राकेश टिकैत एंड कंपनी है वो नहीं पहुंचे हैं। हो सकता है कि जब तक आप ये वीडियो देख रहे हो तब तक ये सब भी वहाँ पहुँच गए हों, लेकिन पुलिस जब से ये बैठे हैं इन्हें कई बार खदेड़ चुकी है और ये वहाँ से वहाँ पर बैठ के आराम से गुरुद्वारे से लंगर मंगवा रहे हैं और खा रहे हैं। हालांकि पुलिस को ये मालूम था, इसलिए दोनों तरफ से बैरिकेडिंग की हुई थी, लेकिन इन लोगों ने कुछ देर पहले ही उस बैरिकेडिंग को भी तोड़ दिया। और ये जो सारी अफरा तफरी मची हुई है ना, इसके पीछे जो हाथ है वो है किसान नेता gurnam singh chaduni का। यही उस प्रदर्शन की अगुवाई कर रहे हैं। इन्हीं की ये मांग है कि जब तक सूरजमुखी को एमएसपी पर खरीदने की मांग पूरी नहीं होती तब तक नेशनल हाईवे जाम रहेगा। अब ये तो आने वाले कुछ घंटे ही बता देंगे कि ये वहाँ बैठे हुए आपको दिखाई देते हैं या फिर ये वहाँ से उठाए जाते हैं। सरकार पर प्रेशर बना करके कोई भी काम नहीं किया जा सकता, ये इन्हें पता चल चुका है। लेकिन इन्हें बीच-बीच में कुछ मरोड़ से उठते हैं कि इन्हें अपना आप दिखाना है, अपना प्रदर्शन दिखाना है, अपनी शक्ति दिखानी है, क्योंकि इन्हें भी कहीं ना कहीं 2024 के लोकसभा के चुनाव दिखाई दे रहे हैं। अगर ये इतना शोर शराबा नहीं मचाएंगे, अगर ये अपनी ताकत नहीं दिखाएंगे, अगर ये इस तरीके की कारगुजारियां नहीं करेंगे, सड़कों पे नहीं निकलेंगे, तो फिर इन्हें पहचानेगा कौन? ये बात सरकार को भी मालूम है। और ये वही gurnam singh chaduni हैं जिन्होंने पहलवानों को जंतर मंतर पे पहले काफ़ी भड़काया, उसके बाद काफ़ी उकसाया कि आप बैठे रहिए यहाँ पे, हम आपके पीछे हैं। और इन्होंने फोटो भी खिंचवाई उन पहलवानों के सिर के ऊपर हाथ रख के। अब जब काफ़ी सारी बातें अपने आप से ही ख़त्म हो रही हैं, जैसे कि नाबालिग लड़की वाला मामला अगर हम लें तो उसके पिता चाहे कुछ भी कह रहे हैं, लेकिन ये बात अब कंफर्म हो गई है कि उस लड़की ने अपने सारे बयान वापस ले लिए हैं। लिहाजा बृजभूषण के खिलाफ जो पॉक्सो एक्ट है वो भी ऑटोमेटिकली ख़त्म हो जाएगा। अब इनके हाथों में इन्हें कुछ दिखाई नहीं दे रहा, क्योंकि अब तक तो ये उनके पीछे लगे हुए थे, ये हरिद्वार तक पहुंचे थे और जब पहलवान अपने मेडल्स गंगा में विसर्जन के लिए पहुंचे थे तो ये टिकैत एंड कंपनी जो है उनके पीछे पीछे चले गए थे। ये और चंदूड़ी सब एक ही कंपनी के लोग हैं, रहते कुछ अलग-अलग हैं, लेकिन इनके जो फार्मूले हैं, जो इनकी सोच है, जो इनका एक डिज़ाइनिंग है किसी भी धरने प्रदर्शन का, वो एक ही जगह से चलाया जा रहा है।
यानी कि इनका पूरा फोकस है 2024 के लोकसभा चुनाव पर। इन्हें दिख रहा है कि अगर ये चुप बैठ गए, अगर ये घरों में घुस गए, तो इन्हें फिर कौन देखेगा, कौन पहचानेगा। इसलिए ये सड़कों पे उतर रहे हैं। अब कुरुक्षेत्र में बैठ गए हैं, हाईवे को जैम किया हुआ है। इनको ये शर्म नहीं आती कि ये जिस इम्पॉर्टेंट हाईवे पे बैठे हुए हैं उससे कितने लोगों को नुकसान होगा। उसमें कई तो ऐसे होंगे जो अपने इलाज के लिए दिल्ली जा रहे होंगे या दिल्ली से कुरुक्षेत्र से चंडीगढ़ जा रहे होंगे। तमाम तरह की दिक्कतें होती हैं लोगों को हाईवे पे जो चल रहे होते हैं। ऑब्वियसली किसी ज़रूरी काम की वजह से ही वो अपने घर से निकलते हैं। लेकिन gurnam singh chaduni को क्या, उन्हें तो बस अपना चेहरा हर दिन अखबारों में, चैनलों पे दिखाना है, इससे ज़्यादा उनकी कोई इच्छा भी नहीं है। और लगभग आठ महीने पहले धान खरीद को लेकर के भी उन्होंने कुरुक्षेत्र में दिल्ली अमृतसर नेशनल हाईवे 44 को ब्लॉक किया था। इसके बाद उनकी काफ़ी लानत मलानत हुई थी। तब पंजाब और हरियाणा हाईकोर्ट ने उनको काफ़ी टाइट स्लैप दिया था, उन्हें फ़ौरन हाईवे खाली करने के लिए कहा था। तब भी इन्होंने, इनको कुछ समझ नहीं आया था। इसके बाद इन्हें नोटिस जारी हुआ, तब इन्होंने हाईवे खाली किया। और भारतीय किसान यूनियन के अध्यक्ष gurnam singh chaduni इतने सारे आज तक वो पाखंड कर चुके हैं, इतने सारे जगहों में अपना आ, नाक घुसा चुके हैं कि अब वो किसी पहचान के मोहताज नहीं है। 2020 से लेकर के 2021 तक देश में तीन कृषि कानूनों के खिलाफ चले किसान आंदोलन में gurnam singh chaduni ने किसानों की तरफ से एक कहिए कि बहुत बड़ी भूमिका निभाई थी। अगर इनका दिमाग नहीं चलता तो इतने दिनों तक वहाँ किसानों की ऐश नहीं चल रही होती। ऐश मैं इसलिए कह रही हूँ कि किसान वो होता है जो अपने खेतों में काम करता है। ये सब जो लोग हैं ये अपने आप को किसान कहते हैं, लेकिन ये ज़िंदगी जीते हैं फाइव स्टार। खैर, तीन कृषि कानूनों के खिलाफ चले किसान आंदोलन में gurnam singh chaduni ने जो भी किया वो आप सब लोग जानते हैं। gurnam singh chaduni ने आ, पार्टी पंजाब में चुनाव लड़ने की भी कोशिश की थी, लेकिन इन्हें कोई ज़्यादा सफलता नहीं मिली। ये कुरुक्षेत्र से बिलोंग करते हैं, वहीं वहीं के जन्मे हुए हैं। इनकी पत्नी बलविंदर कौर, वो भी राजनीति में काफ़ी एक्टिव हैं, सक्रिय हैं। गुरनाम ने उन्हें आम आदमी पार्टी से 2014 का लोकसभा चुनाव कुरुक्षेत्र लोकसभा से लड़ाया था।
यानी कि इनको आम आदमी पार्टी से प्यार है, लेकिन लोगों ने इन्हें अपना प्यार नहीं दिया। केवल इन्हें जो है ये बता दिया कि इनकी औकात क्या है। खैर, उस समय इन्हें उनहत्तर हज़ार वोट मिले थे। अब वो हरियाणा और पंजाब में एक कृषि संघ के नेता और राजनीतिक भी हैं। इसके साथ ही वो हरियाणा में भारतीय किसान संघ के प्रमुख और संयुक्त संघर्ष पार्टी के संस्थापक हैं। यानी कि कई सारी लाइंस के साथ वो जुड़े हुए हैं। 2008 में उन्होंने कृषि ऋण माफ़ी के लिए एक बड़ा अभियान चलाया था। उस अभियान तक ये काफ़ी ईमानदारी से किसानों के लिए काम कर रहे थे, लेकिन उसके बाद उन्होंने 2019 में किसानों के साथ मिल करके उनकी सूरजमुखी की फसल खरीदने की मांग का विरोध किया। उन्होंने 2020 और 21 के बीच हुए किसान आंदोलन में भी, जैसा कि मैंने आपको बताया, बड़ी अहम भूमिका निभाई थी। उनका रोल बहुत बड़ा था। हर दिन आप देख रहे थे उस समय इन्हें चैनल्स पे, हर दिन अखबारों में आप देख रहे थे। और किसान आंदोलन में ये एक तरी-, तरीके से मसीहे के रूप में सामने आए थे। कौन? gurnam singh chaduni. और हरियाणा ने निर्दलीय विधानसभा चुनाव भी इन्होंने हरियाणा से लड़ा, लेकिन इन्हें चुनाव में कुछ खास जीत नहीं मिली। और वहीं इससे पहले आम आदमी पार्टी ने 2019 में उन्हें लोकसभा का चुनाव टिकट दिया था, हालांकि उस समय ये चुनाव हार गए थे। तो यहाँ एक बात और समझ में आ रही है मेरी, आप भी समझ लीजिए कि ये जो जगह-जगह किसान नेता या तो दूसरे लोगों को भड़काते हैं या फिर खुद भड़कने का एक एक्ट करते हैं, एक नाटक सा रचाते हैं, इसके पीछे कहीं ना कहीं दिल्ली के सीएम अरविंद केजरीवाल का भी हाथ है। अब तो उनका पंजाब में भी होल्ड है। तो ये इसलिए वहाँ पे आज कुरुक्षेत्र में बैठे हुए हैं कि अब इनको लग रहा है कि इनके सिर पे किसी का हाथ है। लेकिन आज ये जो सड़क पे बैठे हुए हैं, हो सकता है कि कुछ ही देर में आपको कुछ और गर्मा गर्म खबरें मिलें, क्योंकि इस समय इनकी और पुलिस की आपस में काफ़ी सारी झड़पें हो रही हैं। कई बार सुबह से ये पुलिस के बैरिकेड तोड़ चुके हैं और कई बार पुलिस इन्हें खदेड़ चुकी है। लेकिन ये जो बैरिकेड तोड़ना और पुलिस का इनको हल्का फुल्का पीछे धकेल देना, ये एक बड़ी नॉर्मल सी बात होती है। लेकिन आप ये नहीं कह सकते कि ये चंदूड़ी कब किसी को क्या भड़का दे, उसके बाद फिर क्या हो और फिर उसके बाद पुलिस क्या करे, ये सब दोस्तों आने वाला वक्त बताएगा कि ये वहाँ बैठे रहेंगे, ये यहाँ या फिर जो है इनका भी वही हाल होगा जो पहलवानों का हुआ, जिस तरीके से उन्हें जंतर मंतर से हटाया गया। तो दोस्तों अभी के लिए इतना ही। आपने ये मेरा पूरा वीडियो देखा, धन्यवाद आपका। और वीडियो अगर आपको पसंद आया है ना तो आप इसे अपने दोस्तों में ज़रूर शेयर कीजिए, क्योंकि इस समय जो भी कुछ किसान वहाँ कर रहे हैं सभी को इसके बारे में जानना ज़रूरी है। और अगर आप पहली बार मेरे चैनल पे आए हैं, मुझे पहली बार देख रहे हैं, तो मेरा चैनल ज़रूर आप सब्सक्राइब कर लीजिए ताकि मेरा जो भी वीडियो हो आप तक सबसे पहले पहुँचे। और ये वीडियो अगर आपको पसंद आ रही है तो आप लाइक का बटन दबाइए और आप मेरा चैनल सब्सक्राइब करना चाहते हैं तो बेल आइकन दबाइए। अपना और अपनों का ख्याल रखिए, खुश रहिए, स्वस्थ रहिए। जय हिंद, जय भारत।